आपने शायद ध्यान दिया होगा कि कुछ वर्षों तक जहां इंडोलॉजिकल सेमिनार हुआ करते थे, वहां अब साउथ एशियन स्टडीज होती हैं। भारतीय उपमहाद्वीप के नाम पर इस दक्षिण एशिया के नाम को क्यों थोपा जा रहा है, यह समझेंगे हम आज के वीडियो में और इसके क्या मायने हैं यह भी जानेंगे। वैसे भारत के लिए नई बात नहीं है कि उसे अलग-अलग नामों से पुकारा जाए। सप्त सिंधु के नाम से कहा जाता है क्योंकि यहाँ पर सात नदियां बहती हैं। जब यूनानी यहाँ आए तो उन्होंने इसे इंडोस कहा, जब फारसी आए तो उन्होंने हिंदुस्तान कहा। हमारे महाकाव्यों में इसे आर्यवर्त कहा गया है और पुराणों में भारतवर्ष कहा गया है। और जब अंततः अंग्रेज भारत आए तो उन्होंने इसे india कहा। लेकिन इस दक्षिण एशिया के नाम से क्या समस्या है, इसे समझना बहुत आवश्यक है, क्योंकि इस लेवल को हम पर थोप कर हमारे दिमाग के साथ खेलने का प्रयास हो रहा है और साथ ही यह चाह रहे हैं वे लोग कि हम इस लेबल के चंगुल में फंस कर रह जाएं और हमारी जो भी जड़ें हैं इतिहास, सभ्यता और परंपरा की, उनसे कट कर रह जाएं। और यही काम करेगा यह दक्षिण एशिया शब्द। वेणुगोपाल नारायणन लिखते हैं कि 1980 के दशक से मुख्य रूप से इस दक्षिण एशिया शब्द को बढ़ा चढ़ाकर उपयोग किया जाने लगा। और तब एक अमेरिकी गायक थे कैब कैलोवे, उन्होंने जब अपने म्यूजिशियंस के बारे में लोगों को जानकारी दी, जनता को जानकारी दी, तो यह कहा कि उनके म्यूजिशियन एक ट्रिप पर गए हैं यूरोप, स्कैंडिनेविया और भारत की। लेकिन भारत के लिए उन्होंने सिर्फ subcontinent शब्द यानी उपमहाद्वीप का उपयोग किया और यह नहीं कहा कि कौन सा महाद्वीप, कहाँ का महाद्वीप और कैसे लोगों ने समझा होगा कि वह भारत की बात कर रहे हैं, यह भी एक प्रश्न है। लेकिन एक अमेरिकी political scientist हैं जो कि रणनीतिक मामलों के विशेषज्ञ भी हैं, Stephen p Cohen. माना जाता है कि उन्होंने इस शब्द की शुरुआत की और सबसे ज्यादा उन्होंने ही इसका उपयोग शुरू किया। Washington DC में जो मुख्यालय स्थित है अमेरिकी विदेश सेवा का, वहां पर प्राय ऐसे नए-नए शब्दों को काफी आसानी से स्वीकृति मिल जाती है और वहां पर इस शब्द को स्वीकृति मिल गई। ध्यान दें, यह वह समय था जब सोवियत संघ का पतन हो रहा था और विश्व तैयार हो रहा था नई पहचानों के लिए, नई व्यवस्था के लिए। ऐसे में बहती गंगा में इस नए शब्द को जोड़ लेना काफी सरल हो गया था और इसलिए तब से दक्षिण एशिया शब्द का बहुतायत से उपयोग होने लगा। pakistan इस शब्द से काफी प्रसन्न हुआ क्योंकि विभाजन के बाद भी उसे स्वयं को भारतीय उपमहाद्वीप का भाग कहना पड़ता था जिसमें भारत शब्द आता है और उसे यह बर्दाश्त नहीं था। लेकिन जब दक्षिण एशिया शब्द उसे मिल गया तो वह काफी प्रसन्न हुआ और साथ ही pakistan के साथ साथ अफगानिस्तान और मध्य एशिया भी इस दक्षिण एशिया शब्द से काफी खुश हुए। लेकिन जो अमेरिकी political scientist और नैरेटिव बिल्ड करने वाले लेखक थे, जिन्हें postmodernist subaltern studies करनी थी, उनके लिए सिर्फ pakistan को खुश करने के लिए इस शब्द का उपयोग नहीं किया गया। उनका उद्देश्य यह था कि जब हम इस शब्द को थोप देंगे भारतीय भूभाग पर दक्षिण एशिया शब्द को, तो वह अपनी सभी जड़ों से कट जाएगा और फिर उन्हें कोरा कागज मिल जाएगा जिस पर वे जो चाहे वे लिख सकेंगे। और तब अलग-अलग भाषा की थ्योरीज पनपी, कैसे अलग-अलग लोगों में भेदभाव था, कैसे मनमुटाव था, इस तरह की थ्योरीज वे इस शब्द का उपयोग करके ही पनपा सके, क्योंकि हम सब जानते हैं कि जैसे ही भारतीय उपमहाद्वीप शब्द का उपयोग होगा तो इसमें कैसी एकता है, एकजुटता है और किस तरह से सभ्यता और भौगोलिक रूप से हम जुड़े हुए हैं, न कि हम किसी आधुनिक राष्ट्र की तरह हैं जिसकी मनमानी सीमाएं खींच दी गई हों, बल्कि हम एक प्राचीन राष्ट्र हैं जहां पर भूगोल है, जो हमारा भूगोल है उसे पवित्र माना जाता है और उसी को मानकर मातृभूमि का दर्जा भारत को दिया जाता है। लेकिन ये चीज विदेशी अध्ययन और शोधकर्ताओं को बर्दाश्त नहीं हुई और, और उन्होंने दक्षिण एशिया शब्द के उपयोग की शुरुआत की। इसे आप वैचारिक रूप से देखें कि यदि कोई ऐसा युवा है जिसे उसकी जड़ों से काट दिया जाए तो उसकी एक विचार शून्यता हो जाएगी और तब कितना सरल हो जाएगा कि उसको आप अपने पाले में कर लें। कुछ ऐसा ही प्रयास दक्षिण एशिया नाम के साथ भारत के साथ किया जा रहा है, जहां मन मुताबिक उसका इतिहास लिखने का प्रयास हो रहा है और इसके अनुसार 1947 में यदि pakistan का जन्म हुआ तो भारत का जन्म भी उसी समय हुआ और उससे पहले कोई भारत नहीं था। और यदि वे इस इस चीज़ को मानने के लिए मजबूर भी हो जाएं कि उससे पहले भारत था, तो उसका इतिहास वे तोड़ मरोड़ कर और कुछ चीज़ों को उठाकर प्रस्तुत कर सकते हैं। ये सारी स्वतंत्रता उन्हें मिली सिर्फ इस दक्षिण एशिया शब्द के उपयोग से। वैसे भूविज्ञान में अभी तक जो लोग हैं वे इस शब्द का उपयोग नहीं करते हैं। ज़्यादातर भूविज्ञान में अभी भी भारतीय उपमहाद्वीप शब्द का ही उपयोग होता है, क्योंकि जो गोंडवाना महामहाद्वीप था उससे कटकर भारतीय उपमहाद्वीप बना था और इसलिए भूविज्ञान की दृष्टि से इसे उपमहाद्वीप कहना ही सही होता है। लेकिन अब वहां भी यह प्रयास हो रहा है कि दक्षिण एशिया शब्द को थोपा जाए और दक्षिण एशिया भूविज्ञान जैसा शब्द उभारा जाए। अब भारत के पास क्या करना चाहिए यह हमें समझना चाहिए। सबसे पहले तो हमें इस शब्द को नकार देना चाहिए, इस प्रकार के शब्द का उपयोग नहीं होना चाहिए। और जो भारत सरकार भी जैसे जैसे बहती गंगा के अनुसार स्वयं इस शब्द का उपयोग करने लगी है, उसको समझना चाहिए कि इस शब्द के क्या मायने हैं, इससे क्या नुकसान हो सकते हैं और सरकारी दस्तावेजों से सबसे पहले इन शब्दों को हटाया जाना चाहिए। ऐसे ही पाठ्यक्रम जो लोग पढ़ते हैं उनसे भी दक्षिण एशिया शब्द को हटाया जाना चाहिए और तब जाकर जो लोग हम पर कोई label थोप कर हमें यह बताना चाह रहे हैं कि जो भी विभाजन हुआ वह वैध था, विभाजन को वैधता देना चाह रहे हैं दक्षिण एशिया शब्द का उपयोग करके, वे हमसे यह चाहते हैं कि हम भूल जाएं कि जो भारतीय उपमहाद्वीप है वह एक है और इसलिए हमें इस तरह की चीज़ों के प्रति सजग रहना होगा। मैं हूं निष्ठा अनुश्री, देखते रहें Swarajya.